साथियों, आज का वीडियो टोटली current affairs पर आधारित है और स्पेशली Delhi Police के लिए जो current affairs महत्वपूर्ण हो सकते हैं, ऐसे प्रश्नों को चुन चुन करके आज के वीडियो में रखा गया है। इसलिए वीडियो कंप्लीट देखिएगा, बिल्कुल भी मिस मत करिएगा और इन प्रश्नों को अच्छे से दिमाग में बैठा लीजिए क्योंकि इनके आने की संभावना बहुत ज़्यादा है। ठीक है, क्वेश्चन वन की अगर बात करूं तो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 में किस देश को जी ट्वेंटी का इक्कीसवां अस्थायी सदस्य बनाए जाने का प्रस्ताव भारत ने रखा? ठीक है, तो जी ट्वेंटी के ऊपर क्वेश्चन आएंगे जरूर इस बार। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो है ऑप्शन नंबर ए, अफ्रीकी संघ। ठीक है, तैयारी आपने निश्चित तौर पे की होगी, तो मैं चाहता हूं कि आप भी मेरे साथ प्रश्नों को लगाते चलिए। क्वेश्चन नंबर टू, भारत के किस राज्य में पहला समावेश उत्सव पर्पल फेस्ट मनाया गया? साथियों, ऐसे प्रश्न जो कि पहला या पहली हैं, ऐसे प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, बहुत ही इम्पोर्टेंट होते हैं, वेरी वेरी इम्पोर्टेंट। ठीक है, तो ऐसे प्रश्नों पर ज़्यादा ध्यान देना है आपको, ज़्यादा फोकस करना है। ठीक है, तो आपको बताना है कि भारत के किस राज्य में पहला समावेश उत्सव पर्पल फेस्ट मनाया गया या आयोजित किया गया। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी। जी हाँ दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी, गोवा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थ्री, भारत का पहला राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित किया गया है? ठीक है, लखनऊ, मणिपुर, बड़ोदरा या दिल्ली। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है ऑप्शन नंबर बी, मणिपुर। जी हाँ दोस्तों, मणिपुर में भारत का पहला राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय स्थापित किया गया है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा मणिपुर। क्वेश्चन नंबर फोर की अगर बात करूं तो ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 की मेजबानी किस देश ने की? ठीक है, ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 की मेजबानी किस देश ने की? तो ऑप्शन नंबर जो बी है इसका, दक्षिण अफ्रीका, वो इसका राइट आंसर है, दक्षिण अफ्रीका। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव, आठवां अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव का आयोजन किया कहाँ किया गया? ठीक है, विज्ञान महोत्सव के ऊपर क्वेश्चन निश्चित तौर पे आएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए इसको अच्छे से ध्यान में रखिएगा। साथियों, आज के वीडियो में टोटल 25 क्वेश्चन है और अगर आप निश्चित जानिए कि अगर आप 20 क्वेश्चन कर ले जाते हैं, 20 क्वेश्चन अगर आप कर ले जाते हैं तो निश्चित जानिए आपकी तैयारी अच्छी चल रही है। ठीक है, तो 20 का टारगेट आपका आज का है, 20 करके दिखाइए आप और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आठवां अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया? दिल्ली, भोपाल, लखनऊ, पटना। कहाँ किया गया? Option number B, option number B Bhopal. जी हाँ दोस्तों, आठवां अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया? भोपाल, मध्य प्रदेश में किया गया। ठीक है, तो इसको आपको ध्यान में रखना है। क्वेश्चन नंबर सिक्स की अगर बात करूं तो किस पहली भारतीय महिला निशानेबाज ने पैरा एशियन गेम 2023 में एक ही सीजन में दो गोल्ड मेडल जीतकर इतिहास रच दिया? बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये। ठीक है, तो इसका जो ऑप्शन नंबर ए है, option number A Sheetal Devi, ये इसका राइट आंसर है, शीतल देवी। ठीक है, आप पैरों से धनुष बाण चलाती हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसको ध्यान रखिएगा, आ सकता है। क्वेश्चन नंबर सेवन की अगर बात करूं तो भारत का नवीनतम टाइगर रिजर्व कौन सा बना है? तिरपनवा टाइगर रिजर्व है ये। ठीक है, तो तिरपनवा टाइगर रिजर्व कौन सा है या नवीनतम टाइगर रिजर्व कौन सा है? ठीक है, तो अगर आपका आंसर ऑप्शन नंबर बी है तो आंसर आपका बिल्कुल राइट है, Ranipur tiger reserve. Ranipur tiger reserve ये जो है भारत का तिरपनवा टाइगर रिजर्व है। ठीक है, आइए क्वेश्चन नंबर एट पे चलते हैं। भारत का पहला कागज रहित उच्च न्यायालय कौन सा बना है? ठीक है, तो अगर आपने ऑप्शन नंबर सी पे टिक किया है तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है। केरल उच्च न्यायालय जो है पहला कागज रहित उच्च न्यायालय बना है। एक चीज और ध्यान रखिएगा, स्थानीय भाषा में फैसला देने वाला भी पहला उच्च न्यायालय है केरल उच्च न्यायालय। ठीक है, question number nine, railway board की पहली महिला सीईओ या सीईओ और अध्यक्ष दोनों जानिए कौन बनी है। ठीक है, तो अगर ऑप्शन नंबर सी पे आपने टिक किया है जया वर्मा सिन्हा, तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है। जया वर्मा सिन्हा रेलवे बोर्ड की पहली महिला सीईओ और चेयरपर्सन मतलब अध्यक्ष बनी है कौन? जया वर्मा सिन्हा।
क्वेश्चन टेन की अगर बात करूं तो जनवरी 2023 में गान नगई उत्सव किस राज्य में मनाया गया? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है ऑप्शन नंबर डी, मणिपुर। ठीक है, गान नगई उत्सव कहाँ मनाया गया? ये मणिपुर में मनाया गया। ठीक है, आइए क्वेश्चन नंबर अलेवन देखते हैं। विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? ठीक है, तो अगर आपने ऑप्शन नंबर ए पे टिक किया है नीरज चोपड़ा, तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है, नीरज चोपड़ा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की अगर बात करूं तो भारत के सतहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की थीम क्या है? ठीक है, आपके ऑप्शन है nation always first, citizen always first, service always first या वसुधैव कुटुंबकम। ठीक है, अगर आपने ऑप्शन नंबर ए पर टिक किया है तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है, नेशन ऑलवेज फर्स्ट। ये सतहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की थीम थी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन की अगर बात करूं तो छब्बीसवां राष्ट्रीय युवा महोत्सव कहाँ मनाया गया? स्वामी विवेकानंद का जो जन्मदिन है उसको हम युवा महोत्सव के रूप में मनाते हैं। तो छब्बीसवां राष्ट्रीय युवा महोत्सव कहाँ मनाया गया? ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, आएगा निश्चित तौर पे, इसलिए इसको अच्छे से दिमाग में बैठा लीजिए। अगर आपने ऑप्शन नंबर ए पर टिक किया है कर्नाटक, तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाला विश्व का पहला देश कौन बना है? ये तो आपको जान, जानते ही होंगे, तो इससे आसान आंसर क्या मिलेगा, आसान क्वेश्चन क्या मिलेगा? ऑप्शन नंबर बी, जी हाँ, मेरा प्यारा भारत। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की अगर बात करूं तो एशिया का पहला फ्लोटिंग फेस्टिवल कहाँ मनाया गया? ठीक है, एशिया का पहला फ्लोटिंग फेस्टिवल कहाँ मनाया गया? तो इसका जो राइट आंसर है वो है Madhya Pradesh, option number C. अगर आपसे पूछे कि मध्य प्रदेश के किस शहर में मनाया गया तो जानते रहिए मंदसौर में मनाया गया। मध्य प्रदेश के मंदसौर शहर में फ्लोटिंग फेस्टिवल मनाया गया, पहला फ्लोटिंग फेस्टिवल। ठीक है, आइए question number sixteen, national green tribunal का अध्यक्ष किसे बनाया गया है? ठीक है, अगर आपका ऑप्शन नंबर सी है तो बिल्कुल राइट है, जस्टिस प्रकाश श्रीवास्तव को नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल का अध्यक्ष बनाया गया है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की अगर बात करूं तो काला घोड़ा कला महोत्सव 2023 कहां आयोजित किया गया? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये, ठीक है।
देहरादून, गुवाहाटी, जयपुर, मुंबई कहाँ आयोजित किया गया? अगर आपका ऑप्शन डी है, आपने डी पे टिक किया है तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है, मुंबई। काला घोड़ा कला महोत्सव 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? मुंबई में किया गया। क्वेश्चन 18 की अगर बात करूं तो जनवरी 2023 में किस राज्य ने वार्षिक ऑरेंज उत्सव 2023 का तीसरा संस्करण मनाया? ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी पे अगर आपने टिक किया है नागालैंड तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है, ठीक है। वार्षिक ऑरेंज उत्सव 2023 नागालैंड में मनाया गया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 19 की अगर बात करूं तो कौन सी ग्राम पंचायत देश की पहली डिजिटल साक्षरता युक्त ग्राम पंचायत बनी है? तो अगर आपने ऑप्शन नंबर ए पे टिक किया है पुल्लमपारा केरल, तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है। पुल्लमपारा जो है देश की ऐसी पहली ग्राम पंचायत है जो पूरी तरह से क्या है, डिजिटल साक्षरता युक्त है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 20, चुनाव आयोग का नेशनल आइकॉन किसे बनाया गया है? रणबीर कपूर, जया बच्चन, सचिन तेंदुलकर या विराट कोहली? अगर आपने ऑप्शन नंबर सी पे टिक किया है सचिन तेंदुलकर तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है। क्वेश्चन नंबर 21 की अगर बात करें तो भारत ने किस देश को जी ट्वेंटी की अध्यक्षता सौंपी है? ठीक है, मतलब अगला जी ट्वेंटी सम्मेलन है, ठीक है, जी ट्वेंटी क्या कहा जाए, जी ट्वेंटी वन कहा जाए जो है, तो अध्यक्षता कौन करेगा? तो अगर आपने ऑप्शन नंबर सी पे टिक किया है ब्राजील, तो आपका आंसर क्या है, बिल्कुल राइट है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 22, अडानी समूह ने कहा भारत की पहली अंतर्राष्ट्रीय बिजली परियोजना शुरू की है? ठीक है, तो अगर आपका ऑप्शन नंबर बी पे आपने टिक किया है झारखंड, तो आपका आंसर क्या है, बिल्कुल राइट है, ठीक है। अडानी समूह ने झारखंड में भारत की पहली अंतर्राष्ट्रीय बिजली परियोजना की शुरुआत किया है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 23, कौन सा विश्वविद्यालय 2023-24 में हिंदू अध्ययन केंद्र स्थापित करेगा? अवध विश्वविद्यालय, दिल्ली विश्वविद्यालय, पूर्वांचल या गोरखपुर? बहुत सारे मेरे भाई लोग तो अवध या गोरखपुर पे टिक मार के चले आएंगे, लेकिन ध्यान रखिएगा अगर आपका ऑप्शन बी है, आपने बी पे टिक किया है तो आपका आंसर बिल्कुल राइट है। दिल्ली विश्वविद्यालय जो है 2023-24 में हिंदू अध्ययन केंद्र स्थापित करेगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 24, किस शहर की पुलिस ने 14 जून को नो हार्निंग डे घोषित किया है? ठीक है, नो हार्निंग डे 14 जून किस शहर की पुलिस ने घोषित किया है? आपका ऑप्शन नंबर अगर बी है, बी पे आपने टिक किया है मुंबई पुलिस, तो बिल्कुल एकदम राइट है। क्वेश्चन नंबर 25, मार्च 2023 में घोड़ों का त्यौहार घोड़े यात्रा कहाँ मनाया गया? भारत, श्रीलंका, पाकिस्तान, नेपाल। अभी तक हम जो है देश के त्योहारों की बात करते थे, अब थोड़ा सा बाहर निकल रहे हैं, ठीक है। तो घोड़े त्योहार ये हमारे पड़ोसी देश नेपाल में मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है, ठीक है। साथियों, आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। इस वीडियो का पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, जाके वहाँ पे ज्वाइन हो जाइए, वहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से प्रेस कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक शेयर भी जरूर से करिएगा। पूरा वीडियो आपने देखा, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।